नमस्कार, मैं हूं अंजलि और आप देख रहे हैं R P S समाचार। तो चलो शुरुआत करते हैं आज की मुख्य खबर से।
T twenty world cup में जीत कर पीएम मोदी ने रोहित शर्मा को लगाया फोन, दी बधाई, सूर्या के कैच की तारीफ। रोहित शर्मा की अगुवाई में टीम इंडिया ने सत्रह साल बाद I C C T twenty world cup trophy अपने नाम कर ली है। इससे पहले महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में टीम इंडिया ने दो हज़ार सात में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता था। रोहित शर्मा के लिए यह जीत इसलिए भी खास है क्योंकि उनकी कप्तानी में टीम इंडिया पहली बार वर्ल्ड कप जीती है। पिछले साल वनडे वर्ल्ड कप के फाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने इस सपने को अधूरा कर दिया था। टीम इंडिया की जीत के बाद से देश का जश्न का माहौल है। हर भारतीय फैन अपने अपने अंदाज में रोहित ब्रिगेड को जीत की बधाई दे रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी ने भी शनिवार देर रात मैच के बाद सोशल मीडिया पर टीम इंडिया को जीत की बधाई दी थी। रविवार को उन्होंने टीम इंडिया को फोन लगाया और जीत की बधाई दी। पीएम मोदी ने रोहित शर्मा से बात की। पीएम मोदी ने रोहित से विराट कोहली की शानदार इनिंग और सूर्य कुमार यादव के आखिरी ओवर में रोमांचक कैच की तारीफ भी की। पीएम नरेंद्र मोदी ने रविवार को भारतीय क्रिकेट टीम से फोन पर बात की और पूरी टीम को बधाई दी। उन्होंने रोहित शर्मा को उनकी शानदार कप्तानी के लिए बधाई दी और उनके टी ट्वेंटी कैरियर की सराहना की। बता दें कि रोहित शर्मा और विराट कोहली ने इस जीत के साथ ही टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। उन्होंने फाइनल में विराट कोहली की तूफानी पारी के साथ साथ भारतीय क्रिकेट में उनके योगदान की भी सराहना की। पीएम मोदी ने सबसे अलग अलग की बात। जानकारी के अनुसार पीएम मोदी ने सभी खिलाड़ियों से अलग अलग बात की। रोहित शर्मा के साथ फोन पर बातचीत में कोहली की शानदार इनिंग, हार्दिक पांड्या और बुमराह की डेथ ओवर्स में कसी हुई गेंदबाजी के अलावा सूर्य कुमार यादव के आखिरी ओवर में बेहद मुश्किल कैच लपकने की जमकर तारीफ की। सूर्या ने आखिरी ओवर में हार्दिक के ओवर पर डेविड मिलर का बाउंड्री पर कैच पकड़ा, जो लगभग सिक्सर लग रहा था। उस वक्त साउथ अफ्रीका को छह बॉल में सोलह रनों की दरकार थी। पीएम मोदी ने सभी भारतीय खिलाड़ियों के प्रदर्शन की तारीफ की और अग्रिम शुभकामनाएं दी। बता दें कि रोहित शर्मा की अगुवाई में टीम इंडिया ने विराट कोहली के शानदार छिहत्तर रनों की बदौलत एक सौ छिहत्तर रन बनाए। जवाब में साउथ अफ्रीका टीम निर्धारित ओवरों में एक सौ उनहत्तर रन ही बना सकी। हार्दिक ने सर्वाधिक तीन विकेट झटके। डेथ ओवर्स में हार्दिक के अलावा बुमराह और अक्षदीप ने शानदार गेंदबाजी की।
खबरों में अब तक लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसे ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए R P S समाचार।